जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बोला, one piece अपने प्राइम में धीरे धीरे जा रहा है और जैसा कि मैंने टाइटल में भी लिखा है, आज हम लोग one piece में आने वाले सबसे खतरनाक एरा की बात करेंगे। ओडा ने एक बार अपने स्टेटमेंट में कहा था वो मांगा हिस्ट्री की सबसे बड़ी वॉर ड्रॉ करने वाला है, जिस पे मुझे एक परसेंट भी डाउट नहीं है। इसका सबसे बड़ा रीजन है one piece का वर्ल्ड, जो कि बहुत ही ज्यादा बड़ा है और इतना बड़ा होने की वजह से यहाँ हमें हजारों कैरेक्टर देखने को मिलते हैं और जब इतने सारे कैरेक्टर्स आपस में भिड़ेंगे तो हाँ, ओडा के लिए इसे ड्रॉ करना आसान बिल्कुल भी नहीं होगा। बट एचिरो ओडा जिस लेवल का मांगाका है, ये काम उससे बेहतर कोई और नहीं कर सकता। अगर तुम सबने one piece के लेटेस्ट मांगा चैप्टर 1054 को रीड किया है, तुम अकाइनो के लास्ट लाइंस पे फोकस करना। वो कहता है वो फ्लीट एडमिरल गलत एरा में बना है, लेकिन उसे घंटा फर्क नहीं पड़ता, वो हर पॉइंट्स पे जवाब देंगे। और अगर तुमने मेरा 1054 का चैप्टर रिव्यू देखा है तो मैंने वहां कहा था ओडा ने इसमें सिर्फ फाइट्स को सेटअप किया है और अभी ये और आगे चलेगा। अब ऐसा नहीं है कि इससे पहले कोई और एरा नहीं आया था जहां वर्ल्ड का बैलेंस बिगड़ा हो यार, वो भी बहुत ज्यादा। रॉक्स पायरेट एरा जिसे रॉजर एंड गार्प ने मिलकर खत्म कर दिया, फिर आया रॉजर पायरेट एरा जिसे रॉजर के एग्जीक्यूशन के साथ खत्म कर दिया गया। लेकिन फिर आया ग्रेट पायरेट एरा जिसमें हर दूसरा बंदा पायरेट बनकर one piece खोजने के लिए निकल पड़ा। लेकिन ये भी काबू में तब तक था जब तक व्हाइट बियर्ड जिंदा था, पर जैसे ही व्हाइट बियर्ड मरा उसी के बाद से सारे प्रॉब्लम खड़ा होना शुरू हुए। अकाइनो फ्लीट एडमिरल बना जो कि किसी भी पायरेट के लिए यमराज से कम नहीं था। न्यू योंको ब्लैक बियर्ड बना जो कि एक नंबर का कमीना इंसान है, और यहीं से वो सोच पैदा हुई कि योंको को टेक डाउन किया जाए, और किड ने सबसे पहले इस पर हाथ मारा और अपना एक हाथ खो दिया। बट जब लूफी दो साल बाद वापस आया, उसने स्टार्टिंग से ही योंको को चैलेंज करना शुरू किया और जब वो काटाकुरी को हराता है उसके ऊपर 1.5 बिलियन की बाउंटी लगती है, उसे मॉर्गन फिफ्थ एम्परर कहता है। ये एक बहुत बड़ा इशारा था पूरे one piece के वर्ल्ड के लिए कि नेक्स्ट लूफी का एरा आने वाला है और अकाइनो इसी एरा की बात कर रहा है लेटेस्ट चैप्टर में। अब इस एरा से वर्ल्ड गवर्नमेंट को सबसे ज्यादा खतरा है, क्योंकि देख लो लेटेस्ट चैप्टर में हर कोई इन्हें उंगली कर रहा है, ये नहीं चाहते कि कोई one piece खोजे। अब देखो इन्हें इस बात का कम टेंशन है कि अगर कोई one piece खोज लेगा तो वो उस राज को जान जाएगा, बल्कि ज्यादा टेंशन इस बात का है कि वो उस राज को जानने के बाद पूरे वर्ल्ड में ढिंडोरा पीट देगा। क्योंकि तुम रैली को देखो, उसको भी सब कुछ पता है पर वो चुपचाप है, तो वर्ल्ड गवर्नमेंट भी उसके पीछे नहीं पड़ी है। अब हम आते हैं कि आखिर ये फाइनल वॉर कैसे होगा। आज से पहले क्या होता था, सेलेस्टियल ड्रैगन जो चाहे वो करते थे, किसी को भी पकड़ के स्लेव बना दो, किसी को भी पकड़ के खुलेआम गोली मार दो। और लोगों का माइंडसेट ये था, इन लोगों ने इस वर्ल्ड को क्रिएट किया है, ये यहाँ के गॉड्स हैं, ये जो चाहे वो कर सकते हैं। और लेटेस्ट चैप्टर में आरामाकी इस बात को कहता भी है, पर लूफी ने क्या किया, सीधे जाके सेबोंडी में सेलेस्टियल ड्रैगन के मुंह पे ही जड़ दिया। प्लस लेटेस्ट चैप्टर में हमें पता चलता है चार्लोस को मारने का अटेम्प्ट हुआ था रेवोल्यूशनरी आर्मी के द्वारा। अगर तुम ये सोच रहे हो कि इन सब के बाद ये लोग रुक जाएंगे और हमला नहीं करेंगे तो भूल जाओ, अभी ये लोग और ट्राई करेंगे, क्योंकि इन्हें एक बात मालूम पड़ चुका है, एडमिरल्स अपने फुल पोटेंशियल पे किंगडम में फाइट नहीं कर सकते। अब इससे क्या होता है ना, मरीन का जो सरदर्द है वो तीन हिस्सों में बट चुका है, warlords, Yonko and revolutionary army. पहले क्या होता था, लूफी वीक था, उतना ज्यादा स्ट्रांग भी नहीं था, जिस वजह से कोई भी एडमिरल आके कूट के चल जाता था। अब ऐसा है नहीं, वो एक योंको है, प्लस उसके पास पॉनिक्लिफ रीडर भी है, जिससे ये one piece को पाने का सबसे बड़ा दावेदार बनता है। और अगर नेवी को इससे रोकना है तो सब काम छोड़ के सबसे पहले तो अपनी आधी से ज्यादा आर्मी इसके पीछे लगानी पड़ेगी, जो कि अभी के टाइम पे नेवी इस हालत में बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि अगर वो ऐसा करेगी ना, उधर रेवोल्यूशनरी आर्मी वाले हमला कर देंगे और हो सकता है दो चार सेलेस्टियल ड्रैगन को ये लोग मार भी दे। और यही सबसे बड़ा रीजन भी है कि अभी के टाइम पे जो शिप्स वानो के गेट्स पे हैं उनका मेन टारगेट यही है, निको रॉबिन को पकड़ो। लेकिन लूफी थोड़ी ना रॉबिन को जाने देगा। जब वो कुछ नहीं था तब उसने रॉबिन के लिए पूरा का पूरा एनिस लॉबी तबाह कर दिया, और अब तो वो योंको है, तो सोचो वो क्या करेगा उसके लिए। अरे हाँ, वॉरलॉर्ड्स को हम कैसे भूल सकते हैं। मरीन का बैकअप प्लान जो हुआ करता था, वर्ल्ड गवर्नमेंट ने वॉरलॉर्ड सिस्टम इसलिए बनाया था कि आगे जाके अगर कोई योंको पंगा लेता है तो मरीन और वॉरलॉर्ड्स मिल करके उसके साथ फाइट करेंगे, और इससे क्या होगा, मरीन्स का पल्ला भारी रहेगा, वो भी काफी ज्यादा मात्रा में। और ये चीज हमें जो है मरीन फोर्ड वॉर में देखने को मिलता है। बट अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, because रेवरी के बाद वॉरलॉर्ड सिस्टम बंद हो चुका है और अब मरीन इनके पीछे पड़ी है, इन्हें यह पकड़ना चाहती है। तो इस वजह से हुआ क्या, मरीन का जो पावर है ना वो बढ़ चुका है अलग-अलग हिस्सों पे। तो इस वजह से एंड में क्या होगा, लूफी जब one piece को खोजेगा तो वर्ल्ड गवर्नमेंट सिर्फ एक पार्टी को हैंडल नहीं कर रही होगी, उसे बहुत साइड से हमले का सामना करना पड़ेगा। अब चाहे वो पैराडाइज के साइड हो या फिर न्यू वर्ल्ड के साइड से हो, और बीच में फंसेगा रेड लाइन। लूफी ने जिन जिन की भी हेल्प की है वो सब उसी के साइड से फाइट करेंगे, और रेवोल्यूशनरी आर्मी वो भाई बहती गंगा में जरूर हाथ धोएगी। अब देखो इन सब के बीच ना तीन कैरेक्टर्स का मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है वो किसके साइड होंगे या फिर उस वक्त तक जिंदा रहेंगे कि नहीं, पता नहीं। अब देखो इस बीच ना मुझे तीन कैरेक्टर का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है, ये तीनों किस साइड से फाइट करेंगे या फिर ये लोग फाइटे नहीं करेंगे, जो कि है गार्प, सैंक्स और ब्लैक बियर्ड। अब देखो यार, सैंक्स ने लेटेस्ट चैप्टर में one piece को लेने की बात कही है, पर यार वो जिस हिसाब का कैरेक्टर है उसे वर्ल्ड में बैलेंस पसंद है, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर सैंक्स One piece का राज को जान भी जाए ना तो भी वो ज्यादा कुछ रिएक्ट नहीं करेगा बजाय लूफी के, क्योंकि वो बैलेंस वाला बंदा है। तो हाँ यार, लूफी को ही One piece को खोजना चाहिए और लूफी ही आगे जाके One piece को खोजेगा, ये बात हम सबको पता है बिकॉज वो एमसी है, I mean main character. Garp का पता नहीं यार वो किधर जाएगा, और बात करो ब्लैक बियर्ड की तो वो भी नहीं पता, बिकॉज ब्लैक बियर्ड अब किसी चीज को लेने की बात करता है और उसके लिए वो निकल पड़ा है। पता नहीं वो क्या चीज लेना चाहता है, मुझे ठीक से पता नहीं और ना ही तुम सबको पता होगा, वो सिर्फ ओडा को पता है। अब बात करते हैं लॉ और किड की। लॉ डी के बारे में जानना चाहता है तो वो लूफी के साइड से ही फाइट करेगा। बात करूं अगर मैं किड की तो देखो किड अपना नाम पूरे समुंदर में फैलाना चाहता है, तो लूफी के साइड से फाइट करना मतलब लूफी के साथ अलायंस बनाना, तो एक तरह से यार उसी का फायदा है। खैर जो कुछ भी हो, लूफी के एरा की स्टार्टिंग हो चुकी है। अब ये धीरे धीरे ये एरा और बढ़ेगा, वर्ल्ड में अनबैलेंस आएगा और किस तरह से वर्ल्ड गवर्नमेंट हैंडल करेगी, देखो हैंडल तो नहीं कर पाएगी। और अकाइनो ने बोला है जिस हिसाब से वो गलत एरा में फ्लीट एडमिरल बना, लेकिन जो कुछ भी हो भाड़ में जाए, आने दो जो आ रहा है। देखो जिस हिसाब का उसका स्टेटमेंट था, जिस हिसाब से उसने कहा है ना भाई, ये एक स्ट्रॉन्ग इशारा करता है कि अकाइनो भी एक कॉन्करर हाकी यूजर हो सकता है। खैर देखते हैं जो कुछ भी हो, हम लोग देखते हैं आने वाले चैप्टर्स में क्या होता है, पता चलेगा जब ना, मजा बहुत ज्यादा आएगा। और मैं आज मेरे इस वीडियो पे यही बात करना चाहता था। वीडियो पसंद आया यार लाइक मारो, अगर तुम इस चैनल पे नए आ गए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना मत भूलना। साथ ही साथ अगर तुम्हारा कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट बॉक्स में सवाल पूछ सकते हो और कोई वीडियो का रिकमेंडेशन देना वो भी तुम लोग दे सकते हो। साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा और मैं ऐसे वीडियोस बनाता रहूंगा। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。